हम आ चुके हैं okinawa के शोरूम पे, जिसका नाम है Prateek Interprises. और इसकी लोकेशन मैं आपको बता दूं, अगर आप उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में रहते हैं तो आपको महेवा गेट के पास आना है और वैष्णवी अस्पताल के जस्ट सामने आपको Prateek Interprises देखने को मिल जाएगा, जो कि okinawa का शोरूम है। चलिए फटाफट इसके अंदर चलते हैं और Aaj Okinawa के जितने स्कूटर यहाँ पे हैं सबके प्राइस, Range, सारी चीज़ें मैं कवर करूँगा। और आपको कोई भी डिटेल जानना है तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक करिएगा, उसमें शोरूम का पूरा डिटेल है, आप उनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हमें जो स्कूटर दिख रहा है इसका नाम है आर थर्टी। बहुत ही प्यारा स्टार्टिंग सेगमेंट का स्कूटर है, रेड कलर की ये पूरी स्कूटर है, इसे मरून कलर भी हम कह सकते हैं। इसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें मैं बता दूं, इसमें आपको ढाई सौ वाट का B L D C motor मिलता है। इसकी जो प्राइस है वो इकसठ हज़ार नौ सौ अंठानवे रुपये, sixty one thousand nine hundred ninety eight rupees है और ये सब एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड प्राइस के लिए आपको शोरूम से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। इसका मीटर देखिए, आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है। इसमें आपको इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाएगी। चार्जिंग टाइम मतलब कि चार से पाँच घंटे में ये फुल चार्ज हो जाता है और फुल चार्ज होने के बाद ये लगभग साठ किलोमीटर तक एक बार फुल चार्ज पे ये स्कूटर चल सकता है। ठीक है, इसमें आपको one point two five K W H की लिथियम आयन बैटरी मिलती है। और ब्रेकिंग की मैं अगर बात करूँ तो इसमें आपको ई ए बी एस यानी इलेक्ट्रॉनिक असिस्ट ब्रेकिंग सिस्टम मिलता है। और मोटर की Warranty की अगर बात करूं तो इसमें आपको थ्री ईयर की मोटर Warranty या फिर तीस हज़ार किलोमीटर तक की Warranty कवर होती है। ठीक है, और कुछ चीज़ें जानिए, इसकी Top Speed आपको 25 किलोमीटर पर आवर की Top Speed इसमें मिलती है। इसलिए मैंने बोला था कि एक बेसिक स्कूटर है। और इसमें कलर आपको ढेर सारे मिलेंगे, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये पीला कलर है और पीला कलर वैसे मुझे उतना पसंद नहीं है, लेकिन आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको जो है कलर की किस कलर की स्कूटर सबसे अच्छे लगते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप आर थर्टी के बारे में ही बोलिए, क्योंकि अभी okinawa में बहुत सारे स्कूटर पड़े हैं, लाइन से लगे हैं, एक एक करके सारे स्कूटर को हम कवर कर, कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप पीला कलर देखिए और उसके जस्ट बगल में आप इसका वाइट कलर भी खड़ा है, उसको भी आप देख सकते हैं। और उसके बगल में भी आपको सेम मरून या फिर रेड कलर वाला स्कूटर खड़ा हुआ है। अब इसके बाद हम अगले स्कूटर पर बढ़ते हैं। अब ये है okinawa का अगला स्कूटर जिसका नाम है रिज प्लस और इसमें भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें मिलती हैं। फटाफट मैं आपको बता दूं कि ये आपको पड़ेगा उनहत्तर हज़ार सात सौ तिरासी से sixty nine thousand seven hundred eighty three rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस इस वक्त दो हज़ार बाईस में पड़ रही है। ऑन रोड प्राइस के लिए आप शोरूम पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मैं कुछ चीज़ें और बताऊं, इसमें 800 वाट का B L D C motor मिलता है जो कि वाटरप्रूफ है। चार्जिंग टाइम इसका दो से तीन घंटे है, दो से तीन घंटे में स्कूटर फुल चार्ज हो जाएगा और फुल चार्ज होने के बाद इस ये कम से कम आपको चौरासी किलोमीटर तक की Range प्रोवाइड करेगा। इसमें भी आपको फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिलता है जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, स्पीडोमीटर के साथ जो है बैटरी इंडिकेटर, लेवल अप, सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। क्या काफ़ी प्यारा स्कूटर है। और इसमें आपको जो बैटरी मिलती है वो one point seven four K W H lithium ion battery मिलती है। इसमें भी आपको इलेक्ट्रॉनिक असिस्ट ब्रेकिंग जो है सिस्टम देखने को मिलता है। Range मैंने बता दिया है, मोटर की Warranty भी एकदम सेम है, थ्री ईयर या फिर तीस हज़ार किलोमीटर। ठीक है, तीन साल की या फिर तीस हज़ार किलोमीटर की Warranty आपको मिल जाती है। और इसकी Top Speed जो है वो है पैंतालीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है, पैंतालीस किलोमीटर पर आवर आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे इसका अगला कलर भी आप देख रहे हैं जो कि सिल्वर में है, बहुत प्यारा कलर है ये। खैर मुझे यही कलर सबसे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, आपकी क्या राय है आप कमेंट में बताइएगा। और धीरे धीरे हम बढ़ रहे हैं अगले स्कूटर की तरफ। अब जो अगला स्कूटर है वो यहाँ पे है okinawa का प्रिस प्रो। बहुत ही प्यारा स्कूटर है और ये हायर सेगमेंट का स्कूटर है। इसकी प्राइस भी बहुत हाई है, eighty seven thousand five hundred ninety three rupees, यानी कि सत्तासी हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। और इसके बारे में फटाफट चीज़ें मैं आपको बताना शुरू करता हूँ। सबसे पहले जानिए कि इसमें आपको एक हज़ार वाट का B L D C motor मिलता है और ये दो से तीन घंटे में फुल चार्ज हो जाता है स्कूटर। और इसके बाद जो इसमें लोडिंग कैपेसिटी मिलती है वो डेढ़ सौ किलोग्राम, मतलब डेढ़ कुंटल की लोडिंग कैपेसिटी मिलती है। इसकी जो Range है फुल चार्ज होने के बाद ये आपको लगभग अट्ठासी किलोमीटर तक ये स्कूटर कवर कर सकता है। इसमें जो बैटरी मिलती है वो 2.0 K W H lithium ion battery मिलती है और सीट हाइट इसकी 800 सौ एम एम की है। तो लेने से पहले एक बार टेस्ट राइड ले लीजिएगा क्योंकि सीट हाइट इसकी अच्छी खासी है, ठीक है। अब मोटर की Warranty वगैरह की बात बताऊं तो सेम है, थ्री ईयर मोटर या फिर थ्री लगभग थर्टी थाउजेंड तक आप चलाएंगे तो इसकी Warranty उसमें कवर हो जाएगी, ठीक है। अब इसमें और भी चीज़ें बता दूं, बैटरी Warranty भी आपको थ्री ईयर की मिलती है। और एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो चार्जर इनमें आपको मिलते हैं सारे charger micro charger with auto cut function के साथ आते हैं। फुली डिजिटल मीटर कंसोल इसमें मिलता है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें मिल जाती है। प्रिस प्रो का यह दूसरा कलर आप इस समय देख रहे हैं जो कि ब्लू कलर है, इसके पहले भी आपने देखा। तो प्रिस प्रो काफ़ी बेहतरीन स्कूटर है और इसका मैंने इंडिविजुअल रिव्यू भी किया है। लगभग जितने स्कूटर्स हैं ना उनके अलग से मैंने एक डिटेल रिव्यू भी किया है। तो अगर आपको देखना है डिटेल रिव्यू तो आप आप, आप ऊपर जो है आप आई बटन को चेक करिएगा। अगर वीडियो चैनल पर आ गई होगी तो आपको तुरंत वीडियो मिल जाएगी या फिर दो चार पाँच दिन में वीडियो आपको कंप्लीटली मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने प्रिस प्रो भी कंप्लीट कर लिया। अब हम बढ़ेंगे इनके अगले स्कूटर की तरफ। और ये है okinawa का अगला स्कूटर, सबसे प्यारा स्कूटर, क्योंकि ये मुझे बहुत पसंद है, जिसका नाम है ओकिनावा लाइट। बहुत प्यारा इसलिए है क्योंकि इसकी हाइट वगैरह सब कुछ बहुत कम है और इसमें आपको सब कुछ एलईडी मिलता है। कंपनी हर एक चीज़ आपको एलईडी लगा कर देती है। फटाफट इसके बारे में जानिए। छियासठ हज़ार नौ सौ तिरानवे रुपये, sixty six thousand nine hundred ninety three rupees इसकी एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड प्राइस के लिए शोरूम पर आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें और मैं बता दूँ, ढाई सौ वाट का बी एल डी सी मोटर मिलता है। चार्जिंग टाइम इसका चार से पाँच घंटे का है, चार से पाँच घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी। और ये फुल चार्ज होने के बाद साठ किलोमीटर तक ये बाइक स्कूटर जो है आपको Range प्रोवाइड करेगा, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ चीज़ें और भी जानिए, जैसे कि लोडिंग कैपेसिटी डेढ़ सौ किलोग्राम की है, मतलब डेढ़ कुंटल तक आप इसमें जो है वेट दे सकते हैं इस स्कूटर पे, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ चीज़ें जानिए, जैसे कि मोटर Warranty एकदम सेम है, या तो तीन साल या तो तीस हज़ार किलोमीटर, यही मोटर Warranty है। और इसकी जो Top Speed है वो पच्चीस किलोमीटर पर आवर की Top Speed है, ठीक है। तो Top Speed वगैरह आपको पता ही है। अब मैं आपको बता दूं, इसका जो स्पीडोमीटर मिलता है वो आपको एल डिस्प्ले मिलती है, कंपनी आपको एलसीडी डिस्प्ले देती है और इसमें कीलेस, मतलब आप चाबी नहीं लगाएंगे, कीलेस स्टार्टिंग है। बहुत कमाल की चीज़ें हैं, आप देखिए, आप देखेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आएगा। जाइए शोरूम विजिट करिए और देखिए देखिए वहाँ पे स्कूटर वगैरह जाके, अगर अच्छे लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपना फेवरेट स्कूटर भी कमेंट में आप ज़रूर साझा करिएगा। अब हम बढ़ेंगे इनके अगले स्कूटर की तरफ और ये है okinawa का अगला स्कूटर, जो कि मतलब मैं बोलूँगा सेकंड टॉप स्कूटर कह सकते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको बढ़ चढ़ के मिलेंगी और प्राइस भी बहुत बढ़ चढ़ के मिलेगा। इसका नाम है ओकिनावा आई प्रेस प्लस और इसके बारे में कुछ चीज़ें मैं बता दूं, जैसे कि एक लाख तेरह हज़ार तेईस रुपये यानी कि one lakh thirteen thousand twenty three rupees इसके एक्स शोरूम प्राइस है। ध्यान दीजिएगा, ऑन रोड प्राइस के लिए आपको शोरूम पे कॉल वगैरह करना पड़ेगा, वही लोग ऑन रोड प्राइस बताएंगे, ठीक है। अब कुछ चीज़ें इसके बारे में जानिए। इसमें आपको एक हज़ार वाट का B L D C motor मिलता है, I P sixty five और चार्जिंग टाइम इसका चार से पाँच घंटे का है। मीटर कंसोल आप इस समय देख रहे हैं, फुली आपको जो है मीटर कंसोल डिजिटल मिलता है जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। लोडिंग कैपेसिटी इसकी डेढ़ सौ किलोग्राम यानी कि डेढ़ कुंटल की लोडिंग कैपेसिटी है। बैटरी इसमें आपको three point three K W H lithium ion battery मिलती है। फुल चार्ज करने के बाद कंपनी का दावा है कि ये आपको एक सौ उनतालीस यानी कि लगभग वन फोर्टी, एक सौ चालीस किलोमीटर तक का Range ये प्रोवाइड करेगी फुल चार्ज होने के बाद। और इसमें आपको Top Speed मिलती है अट्ठावन यानी कि अट्ठावन किलोमीटर पर आवर की Top Speed कंपनी प्रोवाइड करती है। साथ ही साथ आठ सौ एम एम का सीट हाइट है, तो लेने से पहले टेस्ट राइड जरूर ले लीजिएगा भाई, इसकी भी सीट बहुत ऊपर है। मोटर Warranty आपको सेम मिलेगी तीन साल या फिर तीस हज़ार किलोमीटर। बैटरी Warranty भी आपको तीन साल की मिलती है और इसमें आपको micro charger with auto cut function देखने को मिलता है। इसके बाद हम बढ़ते हैं okinawa के सबसे टॉप स्कूटर की तरफ, जो कि मतलब जहाज़ की तरह दिखती है और इसका नाम है okinawa okhi 90। और इस स्कूटर के बारे में क्या ही बोलूं, बहुत ढेर सारी चीज़ें इसमें मिलती हैं, लेकिन इसका प्राइस सबसे ज़्यादा है। अब ध्यान से सुनिएगा इसका प्राइस कितना है, एक लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ छाछठ रुपये यानी कि one lakh twenty one thousand eight hundred sixty six rupees इसके एक्स शोरूम प्राइस है। मतलब बहुत महंगा स्कूटर ही है नो डाउट। लेकिन इसमें चीज़ें क्या क्या मिलती हैं, सबसे पहले तो ये जानिए कि 900 सौ एम एम की सीट हाइट है, तो भैया एक बार टेस्ट राइड जरूर ले लीजिएगा। आपकी हाइट भले ही छः फीट की हो, लेकिन वहाँ पर भी सीट हाइट की वजह से आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप लेने से पहले टेस्ट राइड लीजिएगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अगर आपकी हाइट कम है तो ये स्कूटर आपके लिए हाई नहीं है, लेकिन अगर आप टेस्ट राइड ले लेंगे तो आप संतुष्ट रहेंगे, ठीक है। अब कुछ चीज़ें जानिए इसके बारे में, जैसे इसमें आपको की लेस एंट्री मिलती है, किसी तरह आपको की नहीं लगाना है, की लेस एंट्री है, रिमोट सिस्टम सारा चीज़ आपको मिलता है। साथ ही साथ इसमें जो आपको Range मिलती है ना, वो 160 किलोमीटर की Range मिलती है, मतलब एक बार चार्ज करने पे आप 160 किलोमीटर तक स्कूटर को दौड़ा सकते हैं। इसकी Top Speed कंपनी का दावा है कि 80 से 90 किलोमीटर पर आवर की इसकी Top Speed मिलती है। चार्जिंग जो है अस्सी परसेंट चार्जिंग एक घंटे में हो जाएगा और सौ परसेंट चार्जिंग आपको तीन से चार घंटे इसको लगेंगे चार्ज करने में।
बैटरी की जो Warranty है वो तीन साल की है। इसमें आपको जो बूट स्पेस, सीट के नीचे स्पेस मिलता है वो काफ़ी बेहतरीन मिलता है, लगभग 40 लीटर का मिलता है। हेलमेट वगैरह बहुत कंप्लीटली आप रख पाएंगे। और इसमें आपको ई ई बी एस मिलता ही है, तो कंट्रोलिंग भी आपको बहुत बढ़िया मिलेगी। इसका मीटर कंसोल आप देखिए, कमाल का मीटर कंसोल है, बड़ी सी डिस्प्ले आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। इसमें जो लोडिंग कैपेसिटी मिलती है वो 250 किलोग्राम की मिलती है, मतलब 250 किलो तक जो है वजन ये सह सकती है स्कूटर, ठीक है। और इसमें आपको 3.6 के डब्ल्यू एच लिथियम आयन की बैटरी कंपनी प्रोवाइड करती है। तो देखिए इस स्कूटर में तो वाकई में सारी चीज़ें आपको बहुत हाई फाई मिलती हैं और मोबाइल चार्जिंग की सुविधा आपको हर एक स्कूटर में देखने को मिलेंगे, जो कि okinawa की ओखी 90 में भी कम्प्लीटली आपको सीट के नीचे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने okinawa के जितने भी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स हैं जो इस शोरूम पे उपलब्ध हैं, उपलब्ध क्या इस शोरूम पे लगभग सारे स्कूटर उपलब्ध हैं, बस एक दो को छोड़ के, तो वो भी बहुत जल्दी हम कवर कर लेंगे। साइड में एक स्कूटर खड़ा है, उसको मैंने कवर नहीं किया और क्योंकि उसका एक सिंगल यूनिट बचा हुआ था और वो भी बुक था और तुरंत निकलने वाला था, इसलिए मैंने नहीं उसकी वीडियो बनाई। अगले वीडियो में बना बता दूंगा, लेकिन आप बताइएगा ज़रूर कि इनमें से कौन सा स्कूटर आप लेने वाले हैं और किसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी चाहिए। अगर चाहिए तो ऊपर आई बटन को चेक करिएगा, आपको मिल जाएगा। और शोरूम का पूरा डिटेल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और जो भी जानकारी चाहिए आप डायरेक्टली उनसे पूछ सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो मिलूंगा अगले वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना। जय हिंद, जय भारत।